तंजल टेटोरियल दे यूट्यूब चैनल दे तो अड़ा स्वागत है प्यारे बच्चों आच चसी अठ्मी कलास दा छेमा चैप्टर कर जा रहे हैं जिस दा नाम है कमबस्चन एन फ्लेम जान जालन अते लाट तर साथ तो कहला देखो तो वाट इस कमबस्चन जान जालन की है डेफिनिशन अ कैमिकल प्रोसेस इन विच अ सबस्टांस रियाट्स विद ऑक्सीजन तो गिव ओफ हीट इस काल कमबस्चन ओर साइन के रहा जिस विच पदार्थ ऑक्सीजन ना प्रतिक्रिया करके गर्मी दिंदा है जालन अखमाउदा है तब अच्चे जो पदार्थ हन ओनानों असी दो शिरिणियादे विच बंडिया है जिस तरह के जलन शील पदार्थ अते ना जलन शील पदार्थ गंबस्चिवल एन नॉन गंबस्चिवल तब अच्चे जेड़ा पदार्थ बाल्दा है ओहो जलन शील पदार्थ अखमाउदा है इसनों बालन वी आखदे हन बालन ठोस, द्रव जा गैस हो सकदा है जिवें लकडी, पेट्रॉल, एलपीजी, गैस अगे देखो नॉन कंबस्चिवल जा ना जलन शील पदार्थ केड़े होंदे हन तक जेड़ा पदार्थ बाल्दा नहीं है ओहो ना जलन शील पदार्थ अखमाउदा है जिमें पत्थर लोहे दी किल आदी ता अगे आगे बच्चे रिक्वाइर्मेंट्स फॉर कंब्यूजन जा जालन दे लेई की जरूरता हन पहला प्रेजेंस आफ कंब्यूस्टिबल सबस्टांस जलन शील पदार्थ दी मजूदगी ता बच्चे ओ जालन दे लेई जलन शील पदार्थ दा होना बहुत जरूरी है जे जलन शील पदार्थ ही नहीं होगा ता जालन भी नहीं होगा प्रेजेंस ओफ ओक्सीजन ओक्सीजन दी मौजूदगी तब बच्चे जेशत्रा सानू पता है कि जो ओक्सीजन है ओहो जालन किर्या देवेच सहायता करती है अक्सीजन जो है एहे जालन किर्या नों तेज कर दी है जे अक्सीजन दी कमी होएगी ता ओथे जालन किर्या कट होएगी अगला आगया इगनीशन टैंपरेचर जान जालन तापमान तब अच्चे एगनीशन टैंपरेचर जान जालन तापमान की होंदा है तां बच्चे जालन तापमान ये ओग कटो का तापमान हुंदा है जो किसे पदार्थ नू जलाउन दे लेई जरूरी हुंदा है जे कोई पदार्थ उस दे जालन तापमान तक गर्म नहीं हुंदा तां उस पदार्थ नू अग नहीं लगेगी ता एसलिए किसे पदार्थ नू जलाउन दे लेए उस पदार्थ नू उस दे जालन तापमान तक गर्म करना जरूरी हुन्दा है हाँ जी बच्चे हो नसी कोज उतारना लेके समझन दी कोशिश कर दे हाँ के ऑक्सीजन जो है ए जालन दे ले जरूरी है अते जो प्रजलन तापमान है वो भी एक जलनशीर पदार्थ नू जलन दे विच्च सहायता करता है तब अच्चे पहली किर्या देखो एस किर्या विच्च की है असी तिन मौबत्या लेने हाँ इनना तिनना मौबत्या नू असी जला लेना है तब पहली मौबत्य दे उपर असी एक गोड जार रखना है जिस नू की असी दो लकड़ दे गुटकें उते रखे है ते ए जार जो है निचों भी खाली है ते उपरों भी है कि यह खाली है तब कहनता पाव एह है कि मौबत्य नू उपर तों अते हेठा तों दोमें पास्यां तों पूरी ऑक्सीजन मिल रही है जलकी अगली स्लाइड दे विच देखो की है एस चित्तर विच असी देख दे हां कि ए जो कच्चता जार है एस नू उसी निचों बिलकुल ही एस गत्ते दिना लगा रखे है ते एस जार दे विच सिर्फ उपर तों ही अक्सीजन आ सकती है जलकी तीसरा जो जार है एस जार नू उसी की गिता है हेठा तों भी बिलकुल बंद है ते उपर तों भी एनू की अगासी बंद का रखे है तांकि अक्सीजन ना उपरो जार च जा सके ना नीचों तां बच्चे तुसी इनना तिनना तस्वीरां दे विच देख सकते हो कि पहली तस्वीर दे विच जो मौबत्ती है हो चंगी तरह बाल रही है क्यों बल रही है बच्चे क्योंकि मौंबत्ती नूं निचों अते उपरों पूरी ऑक्सीजन दी सप्लाई हो रही है जद की जो दूसरी सलाइड है एस विच की है एस विच मौंबत्ती दी लाट जो है वो कम रही है तम मौबत्ती दी लाट बच्चे क्यों कम रही है क्योंकि एस मौबत्ती नो ऑक्सीजन दी सप्लाई काट हो रही है जिस तरह के तुसी देख सकते हो ए जार नीचों बंद है सिर्फ उप्रों ही ए जार खुला है ते मोंबत्ती नों सिर्फ उप्रों ही ऑक्सिजन दी सप्लाई हो रही है जो की पहली मोंबत्ती दे मुकाबले बहुत काट है जिस कार मोंबत्ती दी लाट जो है हो कमबना शुरू कर देंदी है जरकी बच्चे इस तीसरे चित्तर दे विच तुसी देखो एस चित्तर विच ए जो जार है ए हेटा तो भी बंद है ते एस जार नों से उप्रों भी की है बंद कीता होया है ता एस तरह एस जार दोने पास से तो की है बंद है तेस तरह जड़ी आही अश दे अंदर जड़ी मोंबत्ती है उहू जिनना चेर एह जार्द अंदर अक्सीजन म Fen Pen Col 77 उनना चेर एह मुवत्ती जाल दी रही जे में ही एस जार दे अंदर अक्सीजन दी सप्लाई बंद हो जन्दी है ता एह मुवत्ती भी की है जलना बंद हो जन्दी है क्योंकि एस मुवत्ती नो ना उप्रों अक्सीजन मिल रही है ना निच्चों ता अक्सीजन दी काटकार न एह मोंबत्ती जो है जड़ना बंद कर दिन्दी है ता बच्चे एस केर्यातों सानूं की पता लगया कि किसे भी पदार्थ नूं जलन दे लेई अक्सीजन दी मजूद्गी होना जिरूरी है ता हुण बच्चे अगला चित्तर देखो अगले चित्तर दे विच असी की देख दे हां अगले चित्तर दे विच बच्चे असी दो कागर दे कप पड़ाए हन ते इना कागर दे कपाने विचों एक कागर दे कप दे विच असी की एगा पानी पाया है जद के दूसरे कागदे कप दे विच असी कोई पानी नहीं पाया ता फिर उस तो बाद बच्चे असी एना दो में कपा दे हेठा मुबत्ती जला के एना नू जलाओन दी कोशिश कर दे हाँ ता बच्चे तुसी देखोंगे कि जेडे कप दे विच पानी नहीं पाया ओ कप जो है ओहो मुबत्ती दी लाड लगण दिनार की एगा हो जलना शुरू कर देंदा है जरके जिस कप दे विच असी पानी पाया है ओस कप दे नीचे जलो मुबत्ती जलाई जन दी है तां काग दे कपनू अग नहीं लग दी तां बच्चे एस तरह क्यों होया तां एस दा कारण एह है कि जदों असी मोबत्ती नाड इस कपनू गर्म करना शुरू कीता तां मोबत्ती दा जो ताप सी ओस तापनू एस कप दे अंदर मजूद पानी ने सोख लया जिस कारण एस काग दा तापमान उस दे परजलन तापमान तक नहीं पहुंच सकया जिस कारण किया एस काग दे कपनू अग नहीं लगेगी तां एस के रहा तो साबित होंदा है कि जलन शीर पदार्थनू जलाउन दे लेई ओस पदार्थ नू ओस दे जगम तापमान तक गरम करना जिरूरी है तब चे अग्गे देखो और अग्गे ए जो चित्तर दखाया गया है एस चित्तर विच की है तब चे एस चित्तर विच अशी देख दे हां कि एक व्यक्ति है जिस दे कपड़े नू अग लग गई सी तब चे कंबल दे नाल पेटर नाल की हो जन्दा है तब चे जिस तरह अशी पहला विच के रियादे विच भी देख्या है तेसा नू पता है कि अग्ग नू बढ़दे रहन दे लेई ऑक्सीजन दी सप्लाई होनी जिरूरी है तब चे जदों किसे विक्ति नू अग लग दी है जे असी ओसले उपर कंबल पेट दे हाँ तब चे ये जो कंबल है ये अग्ग नू ऑक्सीजन दी सप्लाई रोक देंदा है तब चे अग्ग नू ऑक्सीजन नहीं मिल सकती जिस नार की है अक्सीजन तो बिणा आग्ग दा बढ़ना मुश्किल होन्दा है ते इसले अग्ग जो है हो बुझ जन्दी है हाँ जी बच्चे अग्ग अग्या अग्या जदों भी किसे अमारत नू अग लग दी है ता असी फाइर ब्रिगेड नू बनाओ दे हाँ तब च्चे अग्या पाणी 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 नार की होन्दा है तब च्चे जो पाणी है इह जलंशीर पदार्त नू ठंडा करदा है जिस नार ओना दा तापमान ओना दे जलं तापमान तों काट हो जान्दा है अजेहा करण नार अग्ग दा फैलना रुक जान्दा है जल वाश्प जलनशीर पदार्थ नू टाक लेंदेहन जिसना हवा दी सप्लाई बंद हो जन्दी है अते अग बुझ जन्दी है तब बच्चे एकका दसो भी की यसी हर तरह दी अग नू पानी देना पुझ आ सक देया मन लो किसे बिजली सरकट विच अग लगी है जां तेल उपर अग लगी है ता की यसी अजेही अग नू पानी देना पुझ आ सक देया बिल्कुल नहीं क्योंकि बिजली नाल लगी अग नू जे यसी पानी देना पुझ आ मागे ता सानू पता है कि पानी जो है इह बिजली दा चालक होंदा है जिस नाल की जो व्यक्ति पानी देना अग पुझ आ रहा है ता उस व्यक्ति नू पानी विच्चोंदी बिजली लंग के उस व्यक्ति नू करंट लग सकता है ता जही आगनू बजाओन ले असी की वर्ताँगे ता बच्चे बिजली जा तेल उपर लगी आगनू बजाओन दे ले असी एक खास उपकरम दा उपयो कर दे हां जिसनों असी की कहने हां अग बजाओ यंतर जां फायर एक्स्टिंगिशर ता बच्चे एक फायर एक्स्टिंगिशर दा की कम है ता एस फायर एक्स्टिंगिशर दे विच किया बच्चे कारबन डाइकसाइड गैस पर ही हुंदी है ते असी जान दे हां कि ए जो कारबन डाइकसाइड गैस है ये अक्सीजन गैस देनाडों जादा पारी हुंदी है ता जदो असी बिजली सरकट नो लगी अग उत्ते फायर एक्स्टिंगिशर दी साहिता देनाड कार्बन डायकसाइड गैस लाद छिड़काओ कर दे हाँ ता कार्बन डायकसाइड गैस जो है ये जलनशीर पदार्थ नो एक कंबडवांग टाक लेंदी है जिस नाड ओस जलनशीर पदार्थ दा ऑक्सीजन देनाड संपर्क टोट जन्दा है ते अग जो है हो बुझ जन्दी है ता बच्चे अग्डे आगया जालन दियां किसमा ता जालन दियां बच्चे मुख तोर ते तिन किसमा हन रैपिर कंबश्चन जा तीबर बलन स्पॉंटेनियस कंब्यूजन जा सुत्ते सिद बलना ते तीसरा है एक्स्प्लोजन जा विस्फोट ता बच्चे इना ने विच की है तीबर बलन की होंदा है जा रैपिर कंबश्चन की होंदा है बच्चे असी वेख दे हां कि गैस तेजी नाड बल दी है जदों असी गैस दे चुले नूँ लाइटर देना चलाऊं दे हां तक गैस जो है वो बहुत तेजी नार बर्ण लग पेंदी है अते गर्मी अते प्रकाश पैदा करती है इस किसम दा बालन तीबर बालन जहां रैपिड कंबस्चन अखवांदा है तब अच्छे स्पॉंटेनियस कंबस्चन जहां सुत्ते सिद बर्णा की हुंदा है असी वेख्या है कि फॉस्फोरस वरगे कुछ पदार्थ हन जो कमरे दे तापमांते हवा विच बर्ण पेंदे हन ता एस किसम दे बालन जिस विच पदार्थ बिना किसे परतक कारण दे अचानक लप्ता दे नार बर्ण पेंदा है अजेहें बालन उसी की कहने हां सुत्ते सिद बलना जां स्पॉन्टेनियस कमबश्चन हाँ जे बच्चे एस तो बाद अगला आ गया एक्स्प्लोजन जां विच फोर्ट ता बच्चे असी देख दे हां कि तहारां दे उते कई वारसीं देख दे हां कि उते आतिशवाजी हूंदी है जाँ जदों पटाके नों जलाओं दे हां ता अचानक प्रतिक्रिया होनार गर्मी परकाश अते आवाज पेदा हूंदी है प्रतिक्रियाम विच बनी गैस जादा मात्रा दे विच निकल दी है एस तरह दी प्रतिक्रिया की हो दी है विसफोर्ट जाँ एक्स्पोजन हाँ जी बच्चे अगे आगया फ्लेम जाँ लाड फ्लेम वें सम्थिंग इस बांट अ होट लुमिनस गैस emerges out of the substance this gas is called as flame फ्लेम्स आर रिजल्ट आफ जाँ जाँ लाड की है जदो कोई चीज जलाई जन्दी है तां ओस पदात विच्चों एक चमकदार गैस बाहर आँ दी है एस गैस नू लाड केहा जन्दा है लाटां ओना पदार्था दा नतीजा हन जो जलन ते पाफ बांदिया हन जिमे के मिटी दा तेल मोम आदी हाँ जी बच्चे अग्गे आगया स्ट्रक्चर ओफ फ्लेम जाँ लाट दी रजना ता बच्चे एस सलाइड दे विचसी मोम बत्ती दी लाट दे वाख वाख पागांबरे पढ़ांगे पढ़ांगे ता देखो बिना जली मोम बत्ती दा सब तो विजला खेतर काड़ा जी ता ए मोम बत्ती दा बच्चे एक काड़ा खेतर है जो जालन दे विचसाइता नहीं कर रहा ता एक काड़े रंगदा है ते अगला पाग देखो ए है आशक जालन वड़ा पाग जिस विच आशक जालन हो रहा है ता ए पाग की है बच्चे पीड़े रंगदा है ता ए पीड़ा पाग है ते मुबती दी लाट दे बच्चे जैसी सब तो बाहरले पासे देखिए ता एस दे विच जड़ी ए लाट है यह नीले रंग दी है एस लाट दा रंग बचे नीला क्यों है क्योंकि ए जो मुबत्ती दी लाट दा सब तो बहरला पाग है एस नो पूरी अक्सीजन मिल रही है जिस कारण एस पाग विच पूर्ण जालन हो रहा है तान जे देखा जावे तान मुबत्ती दी जो है नीली लाट है एहे पाग जो है एहे सब तो गरम पाग होंदा है क्योंकि एस विच पूर्ण जालन हो रहा है मुबत्ती दे एस पाग नो पूरी अक्सीजन मिल रही है इसलिए एहे मुबत्ती दा सब तो गरम पाग होंदा है ओ पाग कियेगा काट गरम पाग है ते जो मुबत्ती दा सवतो अंदरला पाग है जिसनों पूरी ऑक्सीजन नहीं मिल रही ता ओ सवतों काट गरम पाग हुएगा ता एस तरह सी मुबत्ती दे तेन वक वक पाग दे के हन सवतों काट गरम पाग जो की सवतों अंदरला पाग है काट गरम पाग जो की मुबत्ती दी लाड़दा मद पाग है अते सवतों गरम पाग जो की मुबत्ती दी लाड़दा निला पाग है जिसनों पूरी ऑक्सीजन द करदा इह पाग जो है है सब तों गरम पाग है हाँ जी बच्चे अग्गे देखो के विच जोन आफ फ्लेम डज अगोर्ड स्मित यूज फॉर मैल्टिंग गोर्ड एंड सिल्वर सोने अते चांदी नूत पिगलाउंड दे लेई सुन्यारे लाट दे किस खेटर दी वर्तों क बच्चे देखो जेस तरह कि अपना पृष्ले स्लाइड दे विच देख्या है कि मौन बती दी लाट दा जो सब तों गरम पाग है ओंखिटर पाग है हाँ ओ मौन बती दी लाट दा सब तों बाहरला पाग जो की निले रंग है ता क्योंके निले रंग दा पाग जो सब तो गरम पाग है ता सुन्यारे जो हन वो सोन्य ते चांदी नो पिखला होंदे लेई मौंबत्ती दे उसे सब तो बाहरली लाड़दा उप्योग कर दे हन क्योंकि लाटदा ओपाग सब तो ज़्यादा गरम पाग होंदा है हाँ जी बच्चे अगे आगया What is a fuel जहां बालन की है पहला देखो definition Material such as coal, gas और oil that is burned to produce heat और power is called fuel तब च्चे फ्यूर जहां बालन की है पदार्थ जिमे के कोडा, gas अते तेल जिनना नूँ गरमी जहां ऊर्जा पैदा करन लेई जलाया जान्दा है बालन अखवांदे हन तब च्चे अगे आगया characteristics of good fuel जहां चंगे बालन दियां विशेश तामा तब चंगे बालन विच की खुबियां होनियां चाहिए हन readily available तब बालन जो है असानी नाड उपलब्द होवे cheap ओ सस्ता होवे burns easily in air हवा विच असानी नाड बालदा होवे produce large amount of heat जादा ताप पैदा करदा होवे does not leave any residue after burning जलनतों बाद कोई रहन खूद ना छटे ताँ जिस बालन विच ए विशेश तामा होण गयां ओनों असी कर चंगा बालन मन सकते हां होण बच्चे fuel efficiency जाँ बालन योगता ताँ केड़े बालन नों असी चंगा बालन मननागे असी ओस बालन नों चंगा बालन मननागे जिस दा calorie मुल्क वद होवेगा जाँ कलोरिफिक वैल्यू जिस दी जाड़ा होईगी ओस बालन विच चंगा बालन मननागे ताँ बच्चे बालन योगता जाँ fuel efficiency की है ताँ fuel efficiency जो है बालन योगता दी पर्क करने ले यसी ओस बालन दी केलोरिफिक वैल्यू जाँ केलोरी मल्क देख दे हा ताँ बच्चे केलोरिफिक वैल्यू की हुदी है दा अमोंट ओफ हीट energy produced on complete combustion of one kilogram of a fuel is called calorific value the calorific value of a fuel is expressed in a unit called kiloJoule per kilogram किसे बालन दे एक किलोग्राम नूँ पूर्ण जलौन तो उपजी गर्मी उर्जा दी मात्रा उस दा कैलोरी मुल अखवांदी है ता जदो बच्चे ऐसी एक किलोग्राम बालन नूँ जलौ असी पूरा जलौन दे हां ता उस एक किलोग्राम बालन दे पूरा जलन तो जो गर्मी उर्जा पेला हुंदी है उस गर्मी उर्जा दी मात्रा नूँ असी की कहने हां उस दा कैलोरी मुल ता बालन दे केलोरी मुल नूँ किलो जूल प्रती किलोग्राम एकाई द्वारा प्रदर्शित कीता जान्दा है हां जी वच्चे अग्गे आगया वाक वाक बालना दा केलोरी मुल ताँ उन एस सलाइट दे विच ची वक वक बालना दे कलोरी मुल जा कलोरी फिक वैल्यू वरे जानकारी प्राप्त करांगे ताँ सबतो पहला देखो काव डंग केक जा जिशनों सी गोपर कहतें नेया जा गोपर देया जो पाथिया बन दिया हन उनना दा कलोरी मुल किना है छे हजारतों अट हजार किलो जूल प्रती किलो ग्राम एसे तरहीं वुट जान लकडी दा किना है स्तारा हजारतों बाई हजार किलो जूल प्रती किलो ग्राम एसे तरहीं कोल जान कोड़े दा किना कलोरी मुल है बच्चे 25,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 एसे तरहीं बच्चे CNG जो गैस है 11 कलोरी मुलक इनना है 1500 किलो जूल पृति किलोग्राम एसे तरहीं LPG गैस जो असे करे शलेंड्रान दे विच वर्त दें हाँ ओ एलपीजी गैस होंदी है ता एस एलपीजी गैस दा बच्चे कलोरी मुल किना है 55,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम बायो गैस जहां गोपर गैस जिसनों से कह देने हैं ओस दा कलोरी मुल किना बच्चे 35,000 किलो जूल प्रती किलो ग्राम ते हाइड्रोजन गैस जो है तब चे एस गैस दा केलोरी मुल जो है ओ सावतों वद है ओ है एक लग पजाह यार किलो जूर प्रती किलोग्राम तब चे अगे देखो बर्निंग ओफ फ्यूल्स लीड्स टू हामफुल प्रोडक्ट्स तब बालन दे जलन नाल हानिकार को उपजा प्रापत हों दिया हन। जिस तरह की देखो बच्चे इस चार्ट दे विज दिखाया गया है कि बालन दे नार वक वक तरह दिया हानिकार को पजाँ प्रापत हों दिया हन। तो देखो जेड़े बालन पूरी तरह बार दे हन। Complete confusion जेड़े बालना दा पूरी तरह जालन होंदा है। वो की करते हन। Release unburnt carbon particles वो अनजले carbon दे कान चाड़ दे हन। जिनना दिनार कियेगा सानू एस्थमा हो सकता है ते साध यह बुमारियां हो सकते हन। जिमें की गेड़े बालन है अनजले carbon दे कान चाड़ दे हन। वो केड़े केड़े बालन हन बरने का wood लकड़ी दा जलावना जा कोड़े दा जलना। एसे तरह बच्चे यह जो बालन हन जिनना दा पूरा दहन होंदा है यह carbon dioxide gas भी छड़ दे हन। ते carbon dioxide gas जो है यह ती कर दी है यह global warming दा कार्ण है। ता जिनने भी बालन हन तकरीबनों सारे बालन ही जो हन है carbon dioxide gas छड़ दे हन। एसे तरह बच्चे यह बालन जो हन यह sulfur dioxide gas भी छड़ दे हन। ते sulfur dioxide gas जिस तरह के तो अनुपता है यह तिजाबी वर्खा दा कार्ण है। ते ओ जिड़े बालन है sulfur dioxide gas छड़ दे हन ओ केड़े केड़े हन कोड़ा आते डीजल। ता ज़दों बच्चे यह बालन जाल दे हन ता यह बालन की है जलन तो बाद की है वाता वरंदे वेचे sulfur dioxide gas छड़ दे हन। जो की तिजाबी वर्खा दा कारण है। एशे तरह बच्चे जड़े बालन पूरी तरह जिन्ना दा जालन नहीं होंदा। ता ओ बालन की छड़ दे हन ओ कारबन मोनोकसाइड गैस छड़ दे हन। ता एक कीएगा एक कारबन मोनोकसाइड गैस जो है एक जहरीली गैस है जो की लोगका दी मौत दा कारण बनती है। ता एशे तरह बच्चे बालन दे जड़न दे नाड़ वक वक तरह दे हनिकार कपदार्थ पैदा होंदे हन। जो की साड़े ली नुकसाण दा एक भी हो सकते हन। एसले सानू ओ बालन ही वक तने चाहे दे हन जो की काट तो काट साड़े वाता वरंदा नुकसाण करन। बच्चे मैंनू उमीद है कि तो हानू आज दा एह लेक्चर समझ आगया होएगा। जे तो हानू साड़ा आज दा एह लेक्चर चंगा लगया ता तुझ साड़े चैनल नू लाइक, शेर अथे सब्सक्राइब जरूर करू। आज दे एस लेक्चर नू त्यान नार सुनन देली तो आटे सब्दा बहुत बहुत तनवार।